पुलिस अगर आपको सड़क पर नहीं दिखे तब भी आप असावधानी से नहीं चल सकते हैं वरना आपकी सोच गलत सावित हो सकती है और पुलिस से वहाँ नहीं दिखने के बाद भी आपके घर तक चालान भेज सकती है दरसल पटना को स्मार्ट सीटी बनाने के क्रम में एकिकरित कमान और नियंतरन केंद्र निर्मान का काम अंतिम चरण में है इस नियंतरन कक्ष के जरिये नकेवल शहर की यातायात विवस्था को सुद्रेड किया जाएगा बलकी अतिक्रमन से लेकर तमाम अनियम इतताओं पर नजर भी रखी जाएगी कोई भिव्यक्ति अगर यातायात नियम तोड़ता है तो उसकी तस्वीर के साथ चालान भी घर तक पहुत जाएगा ऐसे में सड़क पर पोलिस नहीं दिखने पर लाल बत्ती पार करना भी आपको महगा पड़ सकता है जिलाधिकारी डॉक्र चंदर शेख सिंग और यातायात पोलिस अधिक्षक अनिरकुमार के साथ निर्माणा धीर केंद्र का निरिक्षन भी किया गया इस बौके पर जिलाधिकारी ने ये भी कहा कि ये की कृत कमान और नियंत्रन केंद्र के द्वारा यतयात नियंत्रन लालबत्ती उलंगन का पता लगाने और गती उलंगन जैसी उन्नत प्रणालियों के कामकाज का नियंत्रन और निग्रानी किया जाएका ये केंदर शहर में सुरक्षा, रक्षा और बेहतर सर्वजनिक सेवाएं प्रदान करेगा इसे पुलिस को कानून विवस्था बनाए रखने में भी मदद मिलेगी उन्होंने कहा कि ICCC भवन में ही जिला नियंतरन कक्ष और PIR को शिफ्ट करने की योजना है मदनिशेद कानून को प्रभावी धंग से लागू करने के लिए उतपाद विभाग ने प्रयास भी तेज कर दिये हैं होली में शराब तसकरी को नियंतरन करने के लिए उतपाद विभाग के ओर से पटना पोलिस की मदद ली जाएगी पटना पुलिस के जवानों को पूरे जिले में चौकसी बरतने के लिए नई मोटरसाइकल दी जा रही है इस एक्रम में उतपाद विभाग द्वारा पटना पुलिस को 20 मोटरसाइकल सौपी गई जिसे जिलाधिकारी और पुलिस अधिक्षक याता यात के द्वारा समाहन डाले परिसर से हरी जंडी दिखा कर रवाना भी किया गया आपको ये पता दे कि होली के दोरान शराब की तसकरी रोकने के लिए उत्पाद विभाग के द्वारा 48 मोटर साइकल पुलिस विभाग को उपलब्ध कराई जानी है इसके तहट 20 मोटर साइकल दी गई, 6 28 मोटर साइकल भी जल्द दे दी जाएगी इसके अतरिक्त 22 दो पहिया वाहन पुर्व से पुलिस विभाग में है मदनिशेद कानून को प्रभावी बनाने के लिए जिले में 148 ब्रेथ एनलाइजर उपलब्ध कराए गए हैं जिसके तहट पुलिस को 90, रेल पुलिस को 25, उतपाद विभाग को 21 और परिवहन विभाग को 2 ब्रेथ एनलाइजर दिये गए हैं होली तेवहर के अउसर पर शराबबंदी अभियान के प्रभावी, क्रियानवयन और छापेमारी के लिए 148 ब्लेथ एनलाइजर, 3 रोन, 3 मोटर बोट और 3 टीमें लगाई गई हैं सरकार द्वारा पटना जिले को 5 अतरिक पदाधिकारी भी उपलब्ध कराए गए हैं लेकर इन सब के बीच सबसे बड़ा अपडेट ये है कि पटना को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए अब पोलिस जो है वो अपने नियम से काम कर रही है यातायात व्यवस्था को सुद्रिड करने के लिए ही अतिक्रमर से लेकर तमाम अनियमित्ताओं पर नजर रखी जाएगी और इसके तहएत कोई भी व्यक्ति अगर यातायात नियम तोड़ता है तो उसकी तस्वीर के साथ चलान उसके घर तक पहुंचा दिया जाएगा कि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें